तो मैं Study with rajan से राजन कुमार। यह जो बिहार स्पेशल का टॉपिक है चंपारण आंदोलन, यहाँ से एक साल अंतर करके मेंस के लिए तो क्वेश्चन बनते ही हैं और पीटी में आपको हमेशा एक क्वेश्चन यहाँ से देखा जाता है और वो क्वेश्चन यही रहता है कि महात्मा गांधी ने भारत में सबसे पहला सत्याग्रह कहाँ से किया था? चंपारण से। ठीक, कभी-कभी रूप बदलता है और बदलने के दौरान हो सकता है कि आपके क्वेश्चन छूटे। तो चंपारण को टॉपिक को आप एक 10 से 15 मिनट का वीडियो होगा, पूरा देख लीजिए अच्छा से, एक से दो बार आप देखिएगा। हमको नहीं लगता है कि उसके बाद से किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछेगा तो छूटेगा। इसके साथ साथ मेंस के लिए आपके पास कुछ मटेरियल भी हो जाएंगे। वैसे मेंस के लिए वीडियो नहीं है, मेंस भी से नहीं है, ये मेंस के लिए भी आपके पास कुछ मटेरियल हो जाएंगे। ठीक, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए चंपारण आंदोलन। तो चंपारण आंदोलन जो है यहाँ पे क्या होते हैं, कहानी पता है सबको, एक बार हम रफली बता देते हैं कि चंपारण में नील की खेती कराई जाती है अंग्रेज के द्वारा, जिन्हें हम लोग नीलहे कहा करते हैं, इतिहास में पढ़ा करते हैं। इनके द्वारा चंपारण में विशेष करके जो लोकप्रिय व्यवस्था थी वो थी तीन कठिया। कौन सी व्यवस्था थी? तो तीन कठिया। तीन कठिया व्यवस्था के अंतर्गत एक बीघा जमीन यानी 20 कट्ठा जमीन में 3 कट्ठा जमीन पर अंग्रेजों के द्वारा नील की खेती कराई जाती थी। यह जमीन जो होती थी अंग्रेजों के द्वारा खुद से चुना जाता था, न कि किसान के द्वारा चुना जाता है। अब अंग्रेज क्या करते थे, किसान अपने लिए रखे थे खेत तैयार करके कि चावल बोएंगे इस साल, ये बहुत उपजाऊ भूमि है। अंग्रेज को सूचना कोई दे दिया कि इनके पास एक बहुत अच्छा ज़मीन है जिस पर नील अच्छा उगेगा। आगे अंग्रेज कहा कि आप इस ज़मीन में क्या कीजिए, नील बोइए 3 कट्ठा, मेरे हिसाब से एक बीघा के प्रति 3 कट्ठा। तो यहाँ पे किसान अपने आप को शोषित महसूस करते थे, जिसको लेकर पीछे भी आंदोलन हुए हैं 1917 के पहले भी, लेकिन वे आंदोलन आपको असफल हो गए। जब महात्मा गांधी चंपारण में आए, उन्होंने आंदोलन किया, उसके बाद नील की व्यवस्था जो थी समाप्त हुई। ठीक, इसको थोड़ा ब्रीफ हिस्ट्री हम आपको बताएं हैं, समझा दिए। उसके बाद आते हैं इसके कहानी को पढ़ते हैं। तो चंप क्या है, चंपारण जिले में यूरोपियन, यूरोपियों ने बेतिया और रामनगर राज्य से अस्थायी या अस्थायी पट्टे पर जमीन लेकर, लेकिन दो राज्य थे, कौन कौन, तो बेतिया और रामनगर।
इन दोनों राज्य से जमीन ले लिए पट्टा पर, अस्थाई और अस्थाई, और नील की खेती शुरू कर दिया। और इसके साथ साथ अपनी कोठिया स्थापित किया जहाँ पे इन लोग का अड्डा हुआ करता था। यूरोपीय नीलह उत्तर बिहार में दो प्रकार से नील की खेती करते थे। चंपारण में या उत्तर बिहार में कहिए तो दो तरीका था नील की खेती करने का। एक जो तरीका था वो था जिरात, दूसरा जो था आसामी बार। कौन कौन प्रकार था दोस्तों? तो एक था जिरात, दूसरा आसामी बार। जिरात में क्या होता था दोस्त कि नीलह जो थे अपना खेत, अपना हल बैल सब कुछ रखते थे। किसान लोग को आगे खेती करना होता था या अपना हल बैल ला के खेती कर देना होता था। इसमें बस मजदूरी चाहिए, वही ना मजदूरी के लिए तो मजदूरी बहुत कम दी जाती थी या बेगार पे कम काम क्या कराया जाता था। अब ये बेगार क्या होता है दोस्तों? तो बेगार में क्या होता है कि बिना मजदूरी के काम करना होता है, जिसके कारण किसानों में असंतुष्टि का भाव था। ठीक, अब देखिए जिरात आपको बता दी क्या होता है। तो जिरात के अंतर्गत वे अपने सीधे देख रेख में अपने हल बैल की सहायता से नील की खेती करते थे और किसान मजदूर लोग आके खेती करवाते थे। ठीक, आसामी बार में क्या होता है कि आसामी बार में किसान के यहाँ खेती होगा। इसमें नीलह रैयतों के द्वारा उन्हीं के खेत में, देखिए रैयतों के खेत में ही नील की खेती कराते थे। इस व्यवस्था के अंतर्गत तीन प्रकार था। अब देखिए जो आपको जिरात है एक ही प्रकार का है, आसामी बार जो है तीन प्रकार का है, तीन प्रकार का है। इसमें एक तीन कठिया है, दूसरा खुश्की है और तीसरा आपको यहाँ पे हम बताते हैं, तीसरा है आपको कुर्तौली। तीसरा क्या है? कुर्तौली, कुर्तौली है। अब देखिए तीन कठिया सबसे फेमस है, तीन कठिया व्यवस्था सबसे अधिक प्रचलित थी। इसमें सबसे अधिक प्रचलित क्या थे? तीन कठिया थी, जबकि कुर्तौली के तहत रैयतों का सबसे अधिक शोषण होता था। ठीक, तो तीन कठिया व्यवस्था जो थी सबसे अधिक प्रचलित थी चंपारण में, और कुर्तौली जो था इसमें सबसे अधिक शोषण होता था। ठीक, आपको याद करना है तो यहाँ से एक ही चीज़ याद कीजिएगा, तीन कठिया क्या है, तीन कठिया प्रणाली में क्या क्या किया जाता था, बस सबसे अधिक प्रचलित यही है। यहीं से क्वेश्चन बनने की संभावना 99% बनेगी, बाकी सब कहानी है, जानकारी के लिए है, एग्जाम में क्वेश्चन बनने की संभावना बहुत कम हो जाती है। ठीक, चंपारण में सर्वाधिक प्रचलित तीन कठिया के अंतर्गत रैयतों को अपने प्रति बीघा मतलब एक बीघा खेत में तीन कट्ठा में अथवा नील उपजाना पड़ता था, अथवा काटिए, मतलब कहने का मतलब है तीन कठिया व्यवस्था में रैयतों को अपने प्रति बीघा खेत में नील उपजाना पड़ता था। प्रति बीघा कितना? तीन कट्ठा। ठीक, मतलब बीस कट्ठा में आप तीन कट्ठा नील उपजाइएगा, आपके पास साठ कट्ठा खेत है, तीन बीघा खेत है, तो आपको नौ कट्ठा जमीन में आपको क्या करना पड़ेगा? नील उपजा उपजाना पड़ेगा। ठीक, ये बात याद रखिएगा आप लोग। अत्याचारों की इस दैनी दानवी व्यवस्था के विरुद्ध बंगाल के नदिया और एसोहर जिले में रैयतों ने अठारह सौ उनसठ में आवाज़ उठाई। मतलब बंगाल में भी इसी प्रकार की व्यवस्था थी, तो बंगाल में खेती होती थी। अठारह सौ उनसठ, अठारह अंठावन उनसठ में नदिया जिले में विद्रोह हुआ, जिसे हम लोग नील विद्रोह कहते हैं। जिसे क्या कहते हैं?
एक मिनट एक मिनट दोस्तों, एक मिनट, हम्म, चलिए हो गया। हम्म, जिसे क्या कहते हैं, आपको बंगाल में नील विद्रोह हो चुका था, ठीक। हिंदू पेट्रियाट के संपादक हरिचंद मुखर्जी जो थे, किसानों के पीड़ित के लिए आवाज़ उठाया था। इस नील विद्रोह के द्वारा बंगाल में नील की खेती समाप्त किया गया। आगे क्या होते हैं, दीनबंधु मित्र जो थे अपने बंगाल नाटक नील दर्पण, याद रखिएगा, बंग दीनबंधु मित्र ने अपने बंगाली नाटक नील दर्पण में नील उत्पादन की शोषणकारी व्यवस्था को जो 1860 ईस्वी में चित्रण किया था अपनी किताब में, मतलब नील विद्रोह की घटना को कौन दिखाए थे अपने पुस्तक में, जो बंगाल में नील विद्रोह हुआ था तो उसको दिखाए थे दीनबंधु मित्र ने। क्या किताब का नाम था, तो नील दर्पण था, याद रखिएगा। बिहार के नील के बारे में नहीं बता रहे हैं, बंगाल वाले नील विद्रोह के बारे में बता रहे हैं, याद रखिएगा। नील दर्पण का अंग्रेजी में अनुवाद बंगाल के सुप्रसिद्ध कवि मधुसूदन दत्त ने किया था अठारह सौ इकसठ में। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि नील दर्पण जो पुस्तक है उसका अंग्रेजी में अनुवाद कौन किया है, तो कवि मधुसूदन दत्त ने किया है, ठीक, याद रखिएगा। अत्याचार से सख्त होकर, मतलब अत्याचार से अत्याचार से तंग होकर उत्तर बिहार के रैयतों ने भी आपको अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में विद्रोह कर दिया था। मतलब चंपारण में इसके पहले भी विद्रोह हो गए थे। कब हुए थे? अठारह सौ सड़सठ में। विद्रोह की आग सर्वप्रथम लाल सराय कोठी से फूटी और वहाँ से पड़ोस के अनेक दूसरे स्थानों में फैल गई। मतलब उत्तर बिहार में अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में बंगाल की तरह एक बार विद्रोह भी हो चुका था, जो आपको लाल सराय कोठी से उत्पन्न हुई थी, लेकिन इस विद्रोह को अंग्रेजों के द्वारा, नीलहों के द्वारा दबा दिया गया। उसके बाद आपको कहानी चलती है आगे, नील की खेती होते रहते हैं, ठीक। उसके बाद क्या होता है कि चंपारण में महात्मा गांधी का आगमन होता है। चंपारण में महात्मा गांधी का आगमन होता है। अब एक कहानी सुन समझ लीजिए। अभी तक जब महात्मा गांधी का आगमन होने के पहले जर्मनी में कृत्रिम नील का उत्पादन शुरू हो चुका था। कृत्रिम नील के बारे में खोज हो चुके थे। कृत्रिम नील के बारे में खोज हो जाने के कारण प्राकृतिक रूप से जो नील का उत्पादन किया जाता है उस पर महत्व कम होने लगा। महत्व कम होने लगा तो नीलहे भी आपको चंपारण से नील की खेती को समाप्त करके जाना चाहते थे, लेकिन उसके बदले किसानों से बहुत अधिक राशि वसूल कर रहे थे कि चलिए आप नील की खेती हमारे यहाँ मत कीजिएगा, लेकिन अधिक राशि लेते थे।
इतना राशि दे दीजिए, आपको छोड़ दिया जाता है, नहीं तो नील की खेती कीजिए। और तब तक क्या हुआ था, इस तरह से हो रहा था कहानी, तब तक प्रथम विश्व युद्ध शुरू हो गया उन्नीस सौ चौदह से अठारह तक। इस समय क्या हुआ, फिर से आपको रासायनिक नील का उत्पादन कम हो गया और कृत्रिम नील की मांग में वृद्धि हो गई। ठीक, अब फिर से नीलों ने क्या किया कि नील के उत्पादन पर जोर देने लगा, जोर देने लगे। तब तक भारत में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से सफल सत्याग्रह करके वापस आ चुके थे। ठीक, और इसकी सूचना भारत प्रत्येक भारतीयों को लगी। और मोतिहारी के किसान जो थे, राम प्रसाद, क्या नाम था उनका, उनका नाम था आपको शुक्ल जी, क्या नाम था, राम प्रसाद शुक्ल, राजकुमार शुक्ल, राजकुमार शुक्ल जी जो थे वो आपको इसकी सूचना महात्मा गांधी को चंपारण के में हो रहे नील की खेती के विरुद्ध अत्याचार के बारे में आपको लखनऊ अधिवेशन में देते हैं। लखनऊ अधिवेशन में महात्मा गांधी बोलते हैं ठीक है हम आएंगे। इसके बारे में आपको राजकुमार शुक्ल जी जो है हमेशा याद दिलाते रहते हैं महात्मा गांधी को कि आप चंपारण आने के लिए बोले हैं, आने के लिए बोले हैं। उसके बाद आपको महात्मा गांधी को बुलाने के लिए राम प्रसाद शुक्ल जी कलकत्ता जाते हैं और कलकत्ता से महात्मा गांधी को लेके आते हैं और महात्मा गांधी पटना होते हुए मुजफ्फरपुर और मुजफ्फरपुर से मोतिहारी आते हैं। ठीक, और मोतिहारी में क्या करते हैं, जांच पड़ताल शुरू करते हैं। जांच पड़ताल शुरू जब करते हैं तो क्या होता है कि अंग्रेज उन्हें चंपारण छोड़ देने का आदेश दिया जाता है। चंपारण छोड़ने का आदेश दिया जाता है। गांधी जी ने मना कर दिया कि नहीं, हम चंपारण नहीं छोड़ेंगे। ठीक, यह चंपारण के लोगों के लिए आश्चर्य की बात थी कि अंग्रेजों को आदेश को मना कर दिए। ये भाई अद्भुत मानव है, ये कैसे हो सकता है कि अंग्रेजों के आदेश को कोई उल्लंघन कर देगा। लोगों में उत्साह आया। इधर महात्मा गांधी को मोतिहारी कोर्ट में उपस्थित होने के लिए बोला जाता है। महात्मा गांधी जाते हैं, जज के सामने अपने अपराध को स्वीकार करते हैं, हाँ हम यहाँ आए हैं, आपके कानून का उल्लंघन किए हैं, हम किसानों की जांच पड़ताल करते हैं। बाद में जज के द्वारा उनको जमानत दे दिया गया और बिहार के जो गवर्नर जनरल थे उन वो लोग वो, वो भी आदेश दे दिए, जाइए अपना जांच पड़ताल कीजिए। और महात्मा गांधी अपने साथियों के साथ जांच पड़ताल करते हैं। इसी दौरान नीलहे और किसानों के बीच में थोड़ी बहुत टकराहट की भावना उत्पन्न होती है। इससे बचने के लिए बिहार के जो उपराज्यपाल थे अल्बर्ट गेट, उन्होंने एक समिति बनाई। समिति की अध्यक्षता एफ जी सलाई के द्वारा किया गया। एफ जी सलाई के द्वारा समिति की अध्यक्षता किया गया, जिसमें महात्मा गांधी को सदस्य बनाया गया। और इस समिति ने आपको सिफारिश दिया कि नील की खेती को समाप्त कर दिया जाए और कर के रूप में आप एक चौथाई भाग को माफ करके बाकी भाग वसूल लीजिए और जिनसे कर वसूला गया है उन्हें एक चौथाई भाग आप दे दीजिए।
इस तरह से महात्मा गांधी के द्वारा भारत में किया गया प्रथम सत्याग्रह सफल होते हैं। जब मोतिहारी कोर्ट में महात्मा गांधी ने अपना अपराध स्वीकार कर लिया तो भारत में बोला गया कि महात्मा गांधी के द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रथम प्रयोग यहीं पे किया गया है। तो प्रथम प्रयोग महात्मा गांधी के द्वारा सत्याग्रह का कहाँ किया गया? चंपारण में। सविनय अवज्ञा का प्रयोग प्रथम बार कहाँ किया गया? तो चंपारण में किया गया। ठीक है दोस्तों, चंपारण के किसान आंदोलन की सफलता के बाद ही भारत में अनेक किसान आंदोलन होते हैं, जिसमें आपको खेड़ा सत्याग्रह, उसके बाद आपको अवध किसान आंदोलन, उसके बाद अनेक किसान आंदोलन का संचालन शुरू हो जाता है। अंततः भारत को आज़ादी मिलती है, उसके बाद किसानों के लिए भी अनेक सुधार कार्यक्रम चलाए जाते हैं। ठीक, तो ये तो रहा आपके लिए कहानी, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो था उसको भी बता दिए। अब आइए पढ़ के हम आपको बता देते हैं। एक और बात कि जब महात्मा गांधी के द्वारा चंपारण का सफल किसान आंदोलन खत्म किया जाता है, मतलब सफलता मिल जाती है, तो महात्मा जो रविन्द्रनाथ टैगोर थे उनको महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि देते हैं। मतलब महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि कहाँ से मिली? तो चंपारण सत्याग्रह से ही मिली। कौन दिए? तो रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा दिया गया। ये बात आप लोग याद रखिएगा। चलिए अब आते हैं हम लोग दिसंबर 1916 में लखनऊ में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के इकतीसवें अधिवेशन में बिहार के कई प्रांत प्रतिनिधियों ने भाग लिया। चंपारण ने किसान के प्रतिनिधि के रूप में राजकुमार शुक्ल भी कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में भाग लेने गए थे। विशेष करके राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी से स्वयं चंपारण आने एवं वहां रैयतों की दयनीय अवस्था देखने पर बल दिया। राजकुमार शुक्ल तीन अप्रैल 1917 के सत्रह के बाद कोलकाता में भूपेंद्र नाथ बसु के घर पर गांधी जी से मिले। मतलब गांधी जी ने लखनऊ अधिवेशन में बोल दिया कि ठीक है हम चंपारण आएंगे, तो बाद में राजकुमार शुक्ल जो थे आपको कलकत्ता पहुंच गए महात्मा गांधी को लाने के लिए। ठीक, और वहाँ पे राजकुमार शुक्ल के साथ गांधी जी कोलकाता से आपको रवाना हो गए। डेट नहीं याद रखना है दोस्त, डेट याद नहीं रखना। रवाना हो गए, पटना पहुँचे। पटना में आपको उसके बाद राजेंद्र प्रसाद के आवास पर मिले। उसी दिन गांधी जी और राजकुमार शुक्ल मुजफ्फरपुर चले गए, जहां रेलवे स्टेशन पर भूमिहार ब्राह्मण कॉलेज के प्रधानाध्यापक जे बी कृपलानी के नेतृत्व में छात्र और अन्य लोगों ने उनका स्वागत किया। मतलब ये लोग जुड़ते जा रहा है चंपारण आंदोलन से, याद रखिएगा। ठीक, चलिए आगे आते हैं। चंपारण पहुंचने के बाद पहले गांधी जी ने प्लांटर एसोसिएशन के सचिव जे एम विल्सन से मिले तथा उन्हें जांच कार्य करने में सहयोग करने का अनुरोध किया, लेकिन उन्हें सफलता गांधी जी को मिली नहीं। ठीक, गांधी जी आपको 15 अप्रैल 1917 को बाबू धरणीधर और रामनवमी प्रसाद के साथ मोतिहारी के लिए प्रस्थान किया। अब देखिए, चंपारण आने के पहले मुजफ्फरपुर में ही आपको प्लांटर एसोसिएशन के जो सचिव थे जे एम विल्सन से मिले थे, लेकिन कोई आपको उनको सफलता मिलती नहीं है। ठीक, उसके बाद आपको रामनवमी प्रसाद और आपको बाबू धरणीधर प्रसाद के साथ महात्मा गांधी मोतिहारी के लिए चले जाते हैं। गांधी जी गोरख मोतिहारी में गांधी जी गोरख प्रसाद नामक स्थानीय वकील के घर रुके तथा जसौली पट्टी गांव में गए, जहां एक रैयत के साथ घोर दुर्व्यवहार किया गया था। मतलब मोतिहारी में महात्मा गांधी किसके घर पे रुके थे? तो गोरख प्रसाद जी के घर पर रुके थे, ठीक है, याद रखिएगा। चंपारण के जिला मजिस्ट्रेट डब्ल्यू बी हार्ड कॉर्क ने सोलह अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह को गांधी जी पर जारी अधिसूचना एवं समन के द्वारा उन्हें चंपारण जिला छोड़ देने का आदेश दिया। देखिए, चंपारण जिले का छोड़ने का आदेश दिया जाता है, लेकिन धारा धारा एक सौ चौवालीस लेकिन महात्मा गांधी से इनकार कर देते हैं और धारा 144 का उल्लंघन करने के आरोप में गांधी जी को जेल में 12 बजे दिन में मोतिहारी के अनुमंडल अधिकारी के समक्ष उपस्थित होने का समन मिलता है। गांधी जी ने मजिस्ट्रेट की अदालत में चंपारण छोड़ने के आदेश का उल्लंघन करने का अपराध स्वीकार करते हुए एक प्रभावशाली संक्षिप्त व्यक्त किया। बाद में मजिस्ट्रेट ने अपने शिनाख्त पर उन्हें रिहा कर दिया। बाद में उन्हें छोड़ भी दिया गया तथा उन पर मुकदमा उठाकर जांच करने का आदेश दे दिया गया। गांधी जी ने इस संबंध में लिखा था कि देश को सविनय अवज्ञा का पहला प्रत्यक्ष सबक था। अब देखिए, खुद गांधी जी लिखे हैं कि सविनय अवज्ञा का प्रथम प्रयोग हमने यहीं पे किया है, क्योंकि हमें क्या हुआ, हमने कानून का उल्लंघन किया है, ठीक, याद रखिएगा। तो सविनय अवज्ञा का प्रथम प्रयोग गांधी जी ने कहाँ किया था? तो चंपारण में। सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग कहाँ किया गया था? चंपारण में, ठीक। रैयत बड़ी संख्या में, अब देखिए रैयत बड़ी संख्या में मतलब किसान बड़ी संख्या में अपना बयान लिखवाने गांधी जी के पास आने लगे। जांच के बाद गांधी जी ने तेरह मार्च उन्नीस सौ सत्रह को बिहार उड़ीसा सरकार के मुख्य सचिव को अपना जांच रिपोर्ट सौंप दिया। बाद में lieutenant governor Edward Albert Gate, देखिए बिहार के कौन है लेफ्टिनेंट गवर्नर? तो एडवर्ड अल्बर्ट गेट, ठीक। और आपको एग्जीक्यूटिव काउंसिल के सदस्यों के साथ गांधी जी की बैठक होती है। बैठक के बाद में चंपारण के किसान की जांच करने के लिए जांच समिति बनाई जाती है, ठीक। जांच समिति के जो प्रधान होते हैं वो कौन होते हैं? तो एफ जी सलाई होते हैं। कौन होते हैं? एफ जी सलाई होते हैं। इनमें सदस्य महात्मा गांधी बनते हैं, ठीक। चलिए अब आते हैं, समिति ने तीन कठिया तथा नील या कोई अन्य फसल उपजाने के हेतु पूर्णतः समाप्त करने की अनुशंसा की। मतलब नील व्यवस्था को आप खत्म कर दिए, तीन कठिया को खत्म कर दीजिए, ठीक। समिति बोला गया, समिति के द्वारा बोला गया। इस प्रकार गांधी जी का सत्याग्रह प्रथम प्रयोग चंपारण में सफल सिद्ध हो गया। चंपारण किसानों को लगान की एक बटा चार दर माफ कर दी गई। मतलब अभी तक जो लगान हुआ था उसका एक बटा चार भाग माफ कर दिया गया और जो लगान चुका दिए थे उनके एक बटा चार भाग की राशि को लौटा देने का आदेश दिया गया और नील की खेती को पूर्णतः खत्म कर दिया गया। इस प्रकार से आपको चंपारण सत्याग्रह जो था महात्मा गांधी का वो सफल होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पे। चंपारण आंदोलन में महात्मा गांधी के प्रमुख सहयोगी कौन थे? तो राजकुमार शुक्ल थे। इन्हीं के कहने पर महात्मा गांधी आपको चंपारण आए थे। उसके बाद राजेंद्र प्रसाद थे, ब्रजकिशोर प्रसाद थे, धरणीधर प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह, रामनवमी प्रसाद, मजरुल हक, पोलक, शंभू शरण आदि लोग थे। ये नाम आप लोग याद रखिएगा, ठीक है, ये नाम इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट आते हैं, गांधी जी ने चंपारण के बड़े बड़ा हरवा, अब देखिए जब चंपारण का आंदोलन खत्म हो जाता है, जब चंपारण का आंदोलन सॉरी चल रहा ही होता है, जब आंदोलन चल ही रहा होता है तो अपना रचनात्मक कार्य भी करते हैं, जैसे साफ सफाई, ठीक, उसके बाद शिक्षा व्यवस्था आदि के लिए कुछ प्रयास करते हैं। उसी में अपना पहला स्कूल जो गांधी जी चंपारण में खोले थे वो लक बड़ा हरवा के लखन सेन नामक गांव में खोले थे। बड़ा हरवा के लखन सेन नामक गांव में, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछता है, ठीक। जो यह विद्यालय था वह शिव गुलाम लाल ने स्कूल के लिए अपना घर दान कर दिया था, उसी में खोला खोला गया था। गांध कौन विद्यालय विद्यालय चंपारण में प्रथम बार खोला गया था महात्मा गांधी के द्वारा? तो बड़हरवा लखन सेन नामक गांव में प्रथम विद्यालय खोला गया था। और दूसरा जो स्कूल था वो खोला गया था भीतर भीतरवा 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 गांव में खोला गया था, याद रखिएगा। दूसरा विद्यालय भीतरवा गांव में। इस प्रकार से महात्मा गांधी का यह आंदोलन खत्म हो जाता है। संक्षिप्त में हम देखें तो चंपारण सत्याग्रह कब होते हैं? तो 1917 में। महात्मा गांधी को चंपारण आने के लिए कौन सूचना देते हैं? तो राजकुमार शुक्ल। महात्मा गांधी को चंपारण आने का निमंत्रण कांग्रेस के किस अधिवेशन में मिलता है? तो 1916 के लखनऊ अधिवेशन में, ठीक। महात्मा गांधी ने चंपारण में आपको सविनय अवज्ञा आंदोलन अथवा सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग सफल किया। सविनय अवज्ञा आंदोलन का ही विरोध रूप सत्याग्रह है, ठीक, याद रखिएगा। उसके बाद इसमें जांच समिति के सदस्यों में महात्मा गांधी भी थे। जांच समिति जो बनी थी उसके अध्यक्ष कौन थे? तो एफ जी सलाई थे, ठीक है। तिरहुत प्लांटर एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन थे? तो जे एम विल्सन थे, ये बात आप लोग को चर्चा किए हैं, ठीक है। उसके बाद बिहार के उपराज्यपाल कौन थे? तो गेटवे थे, अल्बर्ट गेटवे थे, ये भी बात आप लोग को बताए हैं। समिति के द्वारा कितने कर माफ कर देने की बात की गई थी? तो एक बटा चार भाग कर को माफ कर देने की बात की गई थी। तीन कठिया प्रथा को समाप्त करने की बात की गई थी। तीन कठिया प्रथा क्या है? तो तीन बटा बीस भाग, मतलब बीस कट्ठा जमीन में तीन कट्ठा में नील उत्पादन को ही तीन कठिया पत्ती कहते हैं। चंपारण आंदोलन के सफलता के बाद ही महात्मा गांधी को महात्मा महात्मा गांधी को महात्मा कहा गया। किनके द्वारा? तो राष्ट्र आपको किनके द्वारा? तो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, ठीक। तो महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि कब मिली थी? तो चंपारण सत्याग्रह के सफलता के बाद में। किनके द्वारा? तो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। ये बात आप लोग याद रखिएगा। इसके साथ साथ चंपारण सत्याग्रह में महात्मा गांधी के सहयोगी सदस्य कौन थे? राजेंद्र प्रसाद थे। कौन थे? राजेंद्र प्रसाद थे। ठीक, उनका जे बी कृपलानी थे, रामनवमी प्रसाद थे, गोरख प्रसाद सिंह थे, राम राजकुमार शुक्ल थे। ठीक, उसके साथ साथ आपको शंभू शरण थे, उसके साथ साथ आपको धरणीधर प्रसाद थे और ब्रजकिशोर प्रसाद भी थे इसमें। याद रखिएगा, सभी के नाम आप लोग को याद, मजरुल हक भी हैं, ये नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। ठीक, और प्रथम आपको रचनात्मक कार्यों कार्यों में प्रथम विद्यालय चंपारण में कहाँ खोला गया? तो एक खोला गया आपको लखन बड़हरवा लखन सिंह नामक गांव में, और दूसरा भीतरहवा में, भीतर भीतरवा में, भीतरवा में। ठीक, तो इस प्रकार से। हाँ, और बात याद रखिए, नील विद्रोह आपको अठारह अठारह सौ अंठावन उनसठ में बंगाल में हुए थे। ठीक है, हिंदू पेट्रियाट के जो संस्थापक थे हरिश्चंद्र मुखर्जी ने इसका अपने किताब आपको पत्र में इसका उल्लेख किया है। इसके साथ साथ आपको दीनबंधु मित्र जो थे उन्होंने नील दर्पण जो नामक पुस्तक लिखा था उसमें भी आपको बंगाल के नील विद्रोह के बारे में आपको बताए थे। ठीक, याद रखिएगा। नील दर्पण जो किताब है उसका अंग्रेजी में अनुवाद मधुसूदन ने किया था। ठीक है, ये भी बात याद रखिएगा। और चंपारण सत्याग्रह के पहले भी आपको लगभग में अठारह सौ साठ पैंसठ में डेट याद रखने मायने नहीं रखता है, विद्रोह हो चुके थे। वह विद्रोह सराया सराया कोठी से फैली हुई थी। इतना बात आपको चंपारण सत्याग्रह में याद रखना है। चलिए दोस्तों, अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लग रहा है, वीडियो से लाभ लाभ मिल रहा है, तो वीडियो को कम से कम शेयर करके हेल्प कीजिए, ताकि हम वीडियो आगे भी आप लोगों के लिए प्रस्तुत करें। ठीक है, मेरा भी मनोबल बढ़ेगा अगर आप लोग हमारा हेल्प कीजिएगा तो। वैसे वीडियो हम पूरा करेंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए नमस्कार।